डॉक्तर दश्रत ने माना है कि हम्मीर देव चौहान के पिता महराजा जैत्र सिंग ने हम्मीर का राज़ा रोहन सन 1282 में अपने ही जीवनकाल में कर दिया था। हम्मीर महाकावय के अनुसार हम्मीर जेश्ट कुत्र नहीं था तथा पिवहर अविवार को माग मास में विक्रम समवत 1349 को राज़गद्धी पर बैठा था। वही प्रबंध कोश के अनुसार हम्मीर देव चौहान का राज़ा रोहन विक्रम समवत 1343 की करीब बताया गया है। हम्मीर महाकावय एवं प्रबंध कोश दोनों महाकावयों की रचना हम्मीर देव के समकालीन थी। दश्रत शर्मा ने हम्मीर देव का राज़ा विशित लिक्रम समवत 1349 से 1343 के बीच ही स्विकारः है और उनके पता जैत्रसिन ने हम्मीर देव को वसीयत की रूप में रंथंभ और सामराज्य का विस्तृत सामराज्य संभलाया था। लेकिन हम्मीर देव चौहान महत्वा कांप्षी शासक इस सामराजय से संतुष्ट नहीं था। भारत वर्ष के एतिहासिक शासकों में हम्मीर देव चौहान को हठी राजा हाथपती रंपती एवं रंप्रदेश का चौहान नाम से पहचान बनाए। महराजा हम्मीर देव चौहान के प्रिय घुड़े का नाम बादल था वही हम्मीर देव चौहान की रानी का नाम रन बेवी और इनकी पुत्री का नाम पद्मला था जो की हम्मीर देव को अत्यंत प्रिय थी हम्मیर देव शैफधर्म का अनियाय एवं भगवांशिक का परंभक्ता हम्मीर महाकावय की रचियता नचन्ड सूरी है इस महाकावय में रन्थमभौρ के महानशासक हम्मीर देव चोहान के सामराज्य का विस्तार से वर्नन्ग किया गया है हम्मीर महाकावय भारतिय इतिहास की एक महान कृती है. नचंड सूरी ने इस महाकावय में जेत्रसिंग बउस से पहले वाले रंठमब और शासकों का भी साराण्ष रूप में वर्नित किया है. पद्य रूप में लिखा यह महाकाव्य रंधंग और सामराज्य के विभिन पहलों की जानकारी का महत्वकून स्त्रौत है यह महाकाव्य हम्मीर की वीरता के गान से ओध प्रोथ है इस महाकाव्य में बताया गया है कि मालवा, वर्तमान गुजरात के राजा भुज को एवं गदमंडिलगिल के राजा अरजुन को पराजिक करने वाला हम्मीर देव चौहान एक महान राजपूर था और सही भी है कि महान व्यक्तियों के बारे में ही महाकावय जैसे बड़े ग्रंथ लिखे जाते हैं। राजस्थान के दो महान शासक थे जिनके महाकावय लिखे गए और बो थे पृत्विराज चौहान और हम्मीर देव चौहान। इस महान ग्रंथ की रचना जो धराज ने की थी। इन्होंने नीवगर वर्तमान नीम्राना अलवर के राजा चंद्रभान चौहान के अनुरोग पर हम्मीर रासो नामत प्रंबदकावय समवत 1875 में लिखा। रंथम भौर के राजा हम्मीर देव चौहान के विजय अभ्यानों से चंद्रभान काफी प्रभावित थे। इस प्रंबदकावय में रंथम भौर के प्रसित शासक हम्मीर देव का चरित्र बीर गाथा काल की छप्ते पध्धती पर वर्णन किया गया है। इसमें बताया गया है कि हम्मीर देव चौहान ने शर्नागत की रक्षा के लिए अपना सब कुछ न्योचावर कर दिया। राजा हम्मीर ने कई बार दिल्नी शासक जलाल उपदीन खिलजी को पराजित किया और अलाउपदीन खिलजी जैसे शासक के दांग प्टे कर दिये। हम्मीर रासो हम्मीर की वीर गाथाओं के साथ वो जस्वी भाशा में बहुत अच्छा महाकाव्य है। इस महाकाव्य में बताया गया है कि मुहम्मद शाह मंगोल दिल्नी के शासक अलाउपदीन खिलजी की बेगम से बहत प्यार करता था और उसका धन लूट करके वो वहां से भाग गया था, जिसे अलाउपदीन खिलजी पकड़ना चाहता था। हम्मीर रासों में अलाउपदीन खिलजी की बेगम का नाम चिमन बताया गया है। समवत 1902 में चंग शेखर वाजपई ने हम्मीर हग ग्रंथ लिखा था। इसने भी इस घटनाक्रम का जिक्र किया गया है। हम्मीर रासों के अनुसार रंधंभ और सामराचय उच्जैन से लेकर मतुरा तक एवं मालवा गुजरात से लेकर अर्भुदाचल तक हम्मीर देव बढ़ा दिया था। हम्मीर रासों से ग्यात होता है कि हम्मीर देव उच्जैन को जीतकर महाकालिश वर्जयोतिरलिंग में शिव की पूजा की थी एवं अजमेर को जीतकर पुष्कर में शही स्नान किया था। हम्मीर महाकाव्य से ग्यात होता है कि हम्मीर देव ने धार के परमार वंच की शासक महाराजा भोच्वितिय को पराजित किया था इस विजह को डॉक्टर दश्रत शर्मा ने 1282 इस्वी के लगभग माना है। दश्रत शर्मा के अनुसार हम्मीर चौहान ने मांडलगर उदैपुर के राजा जे सिम्हा को पराजित करके बंदी बनाकर रंधम भौर में रखा था। बाद हम्मीर देव ने उसे इस बात पर छोड़ दिया कि वो रंधम भौर सामराज्य को हमेशा कर देता रहेगा और हर संभव रंधम भौर सामराज्य के इतने ही कार्य करेगा। हम्मीर देव ने वरतमान माउंट आबू के राजा प्रताप सिंग को परास्त करने के बाद मार दिया था